नमस्कार दोस्तों, तो आज हम बात करने वाले हैं box office पर अपने 16 दिन कंप्लीट कर चुकी फिल्म साबरमती और इसी के साथ साथ बात करेंगे box office पर अपने 17 दिन कंप्लीट कर चुकी फिल्म कंगवा और जानेंगे कि इन दोनों मूवियों ने अब तक का इंडियन नेट कलेक्शन और वर्ल्ड वाइड नेट कलेक्शन कितने का कर लिया है। और इसी के साथ साथ बात करेंगे box office पर अपने 30 दिन कंप्लीट कर चुकी फिल्म सिंघम अगेन और भूल भुलैया 3 और इसी के साथ साथ बात करेंगे अमरन के बारे में कि अमरन ने अब तक का टोटल इंडियन नेट कलेक्शन और वर्ल्ड वाइड नेट कलेक्शन कितने का कर लिया है। और इसी के साथ साथ जानेंगे कि Pushpa ने अपने शुरुआती पहले दिन की एडवांस बुकिंग कितने की हासिल कर ली है और वहीं आज इसकी एडवांस बुकिंग खुल चुकी थी तो दूसरे दिन ये box office पर कितने की एडवांस कलेक्ट कर रही है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहे और जाने पूरी मूवी के कलेक्शंस और अपडेट के बारे में। तो चलिए शुरुआत करते हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आपके अपने चैनल Sidhe Review को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आपको यहाँ पर मूवियों से जुड़ी कलेक्शंस के अपडेट सबसे पहले हिंदी में मिलते रहेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं box office पर अपने 16 दिन कंप्लीट कर चुकी फिल्म साबरमती, जो कि box office पर 15 नवंबर 2024 को वर्ल्ड वाइड को मिला के करीब 650 से ज्यादा स्क्रीनों पर रिलीज किया गया था। अब देखना यह होगा कि इसने अब तक का टोटल इंडियन नेट कलेक्शन और वर्ल्ड वाइड नेट कलेक्शन कितने का कर लिया है। तो जैसा कि आप सभी को बता दूं, धीरज सरना के डायरेक्शन में बनने वाली फिल्म साबरमती, जिसके अंदर आपको काम करते हुए नजर आए विक्रम मैसी, राशि खन्ना और इसी के साथ साथ रोहित अमेरिया जैसे कई उम्दा कलाकार, जो कि एक ड्रामा थ्रिलर फिल्म है जिसको 50 करोड़ रुपए से बनाया गया है। यह एक बायोग्राफी बेस्ड फिल्म है जिसको काफी अच्छा रिस्पॉन्स देखने के लिए मिला है। जैसा कि आप सभी को बता दूं, इसने अपने शुरुआती पहले दिन में एक करोड़ पच्चीस लाख रुपए का कलेक्शन किया था। इसने अपने शुरुआती पहले हफ्ते में तो कुछ खास कलेक्शन नहीं किया, लेकिन दूसरे हफ्ते में काफी अच्छा कलेक्शन किया है। तो जैसा कि आप सभी को बता दूं, 50 करोड़ रुपए के बजट से बनने वाली फिल्म साबरमती, जिसने अपने शुरुआती पहले हफ्ते की कमाई 11 करोड़ 50 लाख रुपए की थी और वहीं दूसरा हफ्ता खत्म करने के बाद इसने 10 करोड़ 20 लाख रुपए का कलेक्शन किया है। ऐसे में इसका इंडियन नेट कलेक्शन 24 करोड़ 10 लाख रुपए हो चुका है। और वहीं बात करें इसके 15वां, 16वां और 17वें दिन के कलेक्शन के बारे में, तो 15वें दिन इसने 2 करोड़ 10 लाख रुपए का कलेक्शन किया था। और वहीं बात करें कल के कलेक्शन के बारे में, तो कल इसने 1 करोड़ 10 लाख रुपए का कलेक्शन किया है। और वहीं आज इसका 17वां दिन शुरू हो चुका है, तो 17वें दिन बताया जा रहा है कि करीब 1 से 2 करोड़ रुपए के आसपास का कलेक्शन करते हुए नजर आ रही है। ऐसे में इसका total world wide net collection 28 crore 75 lakh रुपए हो चुका है। एक तरीके से देखा जाए तो ये मूवी box office पर ठीक ठाक कमाई करते हुए नजर आ रही है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं box office पर पिछले 17 दिन से चल रही फिल्म कंगवा के बारे में और जानेंगे कि कंगवा ने अब तक का टोटल इंडियन नेट कलेक्शन और वर्ल्ड वाइड नेट कलेक्शन कितने का कर लिया है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो जैसा कि आप सभी को बता दूं, शिवा के डायरेक्शन में बनने वाली फिल्म कंगवा, जिसके अंदर आपको लीड में काम करते हुए नजर आए हैं suriya, दिशा पटानी, बॉबी देओल, कार्थी, योगी बाबू और प्रकाश राज जैसे कई उम्दा कलाकार, जिसका बजट 350 करोड़ रुपए बताया जा रहा है। इसको 14 नवंबर 2024 को वर्ल्ड वाइड को मिला के करीब 10,000 से ज्यादा स्क्रीनों पर रिलीज किया गया था। और इसी के साथ साथ आप सभी को बता दूं, ये तो box office पर फ्लॉप मूवी साबित हो चुकी है। इसने अभी तक का total world wide net collection 113 crore रुपए ही कर पाई है। और वहीं इंडियन नेट कलेक्शन की बात करें तो इंडियन नेट में इसने मात्र चौहत्तर करोड़ रुपए का कलेक्शन किया है। जैसा कि आप सभी को बता दूं, इसने अपना शुरुआती पहला हफ्ता खत्म करने के बाद बासठ करोड़ रुपए का कलेक्शन किया था। और वहीं बात करें इसके दूसरे हफ्ते के कलेक्शन के बाद तो दूसरे हफ्ते में इसने मात्र छह करोड़ रुपए का कलेक्शन किया है। एक तरीके से देखा जाए तो यह मूवी box office पर फ्लॉप हो चुकी है। और वहीं बात करें इसके पंद्रहवें, सोलहवें और सत्रहवें दिन के कलेक्शन के बारे में तो पंद्रहवें दिन इसने 25 लाख रुपए का कलेक्शन किया, सोलहवें दिन इसने 23 लाख रुपए का कलेक्शन किया और सत्रहवें दिन मात्र 15 लाख रुपए का कलेक्शन किया है। ऐसे में इसका वर्ल्ड वाइड नेट कलेक्शन 114 करोड़ रुपए ही हुआ है, जो कि काफी खराब कलेक्शन है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं सिंघम अगेन के बारे में। तो जैसा कि आप सभी को बता दूं, सिंघम अगेन जो कि 1 नवंबर को दिवाली के मौके पर करीब 3000 से ज्यादा स्क्रीनों पर रिलीज किया गया था। इसको डायरेक्ट किया था रोहित शेट्टी ने, जिसके अंदर आपको कई होनहार कलाकार और कई मजे हुए कलाकार काम करते हुए नजर आए हैं। जैसा कि आप सभी को बता दूं, इसके अंदर आपको मास महाराजा यानी कि अजय देवगन, अजय देवगन के साथ करीना कपूर, दीपिका पादुकोण, रणवीर सिंह, अक्षय कुमार, टाइगर श्रॉफ और जैकी श्रॉफ जैसे कई उम्दा कलाकार आपको इसके अंदर काम करते हुए नजर आए हैं। यह एक एक्शन ड्रामा फिल्म थी। अब देखना यह होगा कि साढ़े तीन सौ से चार सौ करोड़ रुपए के बजट से बनने वाली फिल्म ने अब तक का वर्ल्ड वाइड नेट कलेक्शन और इंडियन नेट कलेक्शन कितने का कर लिया है। तो जैसा कि आप सभी को पता ही है, हर वीडियो में बताता ही हूं कि इसने अपने शुरुआती पहले दिन की ओपनिंग तिरालीस करोड़ पचास लाख रुपए से ली थी और वहीं पहला हफ्ता खत्म करने के बाद इसने एक सौ तिहत्तर करोड़ रुपए का कलेक्शन किया था। और वहीं दूसरा हफ्ता खत्म करने के बाद छियालीस करोड़ पचास लाख रुपए का कलेक्शन किया था और तीसरा हफ्ता खत्म करने के बाद तेईस करोड़ पैंतीस लाख रुपए का कलेक्शन किया है। और वहीं बात करें इसके चौथे हफ्ते के कलेक्शन के बारे में तो चौथे हफ्ते में इसने छह करोड़ पैंतालीस लाख रुपए का कलेक्शन किया है। ऐसे में इसका उनतीसवें दिन का कलेक्शन एक करोड़ पचास लाख रुपए आया है। और वहीं बात करें तीसवें दिन के कलेक्शन के बारे में तो तीसवें दिन इसने मात्र अस्सी लाख रुपए का कलेक्शन किया है। और आज इसका इकतीसवां दिन चल रहा है तो इकतीसवें दिन बताया जा रहा है कि करीब आराम से एक से दो करोड़ रुपए के आसपास का कलेक्शन करते हुए नजर आ रही है। ऐसे में इसका तीस दिन का इंडियन नेट कलेक्शन दो सौ चवालीस करोड़ दस लाख रुपए हो चुका है। और वहीं वर्ल्ड वाइड की बात करें तो वर्ल्ड वाइड में इसने तीन सौ सड़सठ करोड़ अस्सी लाख रुपए का कलेक्शन किया है, जो कि काफी अच्छा कलेक्शन है। तो इसी के साथ साथ आगे बढ़े तो आप सभी को बता दूं, अब बात कर लेते हैं कार्तिक आर्यन की फिल्म भूल भुलैया के बारे में। तो जैसा कि आप सभी को पता ही है, अनीस बज़मी के डायरेक्शन में बनने वाली फिल्म भूल भुलैया थ्री, जिसके अंदर आपको काम करते हुए नजर आए हैं कार्तिक आर्यन, विद्या बालन, माधुरी दीक्षित, तृप्ति दिमरी, राजपाल यादव और संजय मिश्रा जैसे कई उम्दा कलाकार, जिसको डेढ़ सौ करोड़ रुपए के बजट से बनाया गया है। यह एक कॉमेडी हॉरर फिल्म है जिसको एक नवंबर 2024 को वर्ल्ड वाइड को मिला के करीब अड़तीस सौ से ज्यादा स्क्रीनों पर रिलीज किया गया था। और इसने अपने शुरुआती पहले दिन की ओपनिंग 35 करोड़ 50 लाख रुपए से ली थी। एक तरीके से देखा जाए तो वर्ल्ड वाइड में देखा जाए तो इसने सिंघम अगेन को तो पीछे छोड़ ही दिया है। सिंघम अगेन को वर्ल्ड वाइड में कलेक्शन मिला था तीन सौ सड़सठ करोड़ रुपए, तो वहीं भूल भुलैया ने वर्ल्ड वाइड कलेक्शन तीन सौ इक्यासी करोड़ पचास लाख रुपए कर लिया है। तो जैसा कि आप सभी को बता दूं, पहले हफ्ते में एक सौ अट्ठावन करोड़ पच्चीस लाख रुपए का कलेक्शन करने के बाद दूसरे हफ्ते में सत्तावन करोड़ पंद्रह लाख रुपए का कलेक्शन किया है और तीसरे हफ्ते में तेईस करोड़ पैंतीस लाख रुपए का और चौथे हफ्ते में इसने ग्यारह करोड़ चालीस लाख रुपए का कलेक्शन किया है। और वहीं बात करें उनतीसवें दिन के कलेक्शन के बारे में, तो उनतीसवें दिन इसने दो करोड़ चालीस लाख रुपए का कलेक्शन किया है, तीसवें दिन एक करोड़ दस लाख रुपए का कलेक्शन किया है और वहीं आज इकतीसवें दिन इसके चल रहा है, तो इकतीसवें दिन बताया जा रहा है कि करीब एक से दो करोड़ रुपए के आसपास का कलेक्शन करते हुए नजर आ रही है। आपको क्या लगता है ये वर्ल्ड वाइड में और लाइफ टाइम में कितने का कलेक्शन कर लेगी? आपको बता दूं, इसने इंडियन नेट कलेक्शन दो सौ तिरपन करोड़ चालीस लाख रुपए का कर लिया है। और वहीं वर्ल्ड वाइड की बात करें तो वर्ल्ड वाइड में इसने तीन सौ इक्यासी करोड़ पचास लाख रुपए का कलेक्शन किया है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं अमरन के बारे में। तो जैसा कि आप सभी को बता दूं, अमरन मूवी जिसको इकतीस अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को यानी कि दिवाली के दिन box office पर करीब साढ़े सात हजार से ज्यादा स्क्रीनों पर रिलीज किया गया था, जिसको डायरेक्ट किया था राजकुमार पेरियासामी ने, जिसके अंदर आपको काम करते हुए नजर आए थे शिवा कार्तिकेयन, साई पल्लवी, भुवन अरोड़ा जैसे कई उम्दा कलाकार, जिसको एक सौ बीस करोड़ रुपए के बजट से बनाया गया था। टोटल पांच भाषा को मिलाकर इसको रिलीज किया गया था, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, मलयालम और इसी के साथ साथ हिंदी में भी इसको रिलीज किया गया था। यह movie action epic action biography film थी, जो कि box office पर पहले हफ्ते में तो अच्छा कलेक्शन नहीं कर पाई, लेकिन उसके बाद इसके अंदर अच्छा रिस्पॉन्स देखने के लिए मिला और इसके कलेक्शन में भी काफी अच्छा ग्रो देखने के लिए मिला। तो जैसा कि आप सभी को बता दूं, इसने अपने शुरुआती पहला हफ्ता खत्म करने के बाद एक सौ चौदह करोड़ पिचासी लाख रुपए का कलेक्शन किया था। और वहीं बात करें दूसरे हफ्ते के कलेक्शन के बारे में, तो दूसरे हफ्ते में इसने छप्पन करोड़ रुपए का कलेक्शन किया था। और वहीं बात करें तीसरे हफ्ते के कलेक्शन के बारे में, तो तीसरे हफ्ते में इसने अट्ठाईस करोड़ पिचासी लाख रुपए का कलेक्शन किया। और वहीं बात करें चौथे हफ्ते के कलेक्शन के बारे में, तो चौथे हफ्ते में इसने तेरह करोड़ सत्तर लाख रुपए का कलेक्शन किया है। और वहीं बात करें उनतीसवें दिन के कलेक्शन के बारे में, और उनतीसवें दिन इसने अस्सी लाख रुपए का कलेक्शन किया और वहीं तीस तीसवें दिन एक करोड़ दस लाख रुपए का और इकतीसवें दिन इसने मात्र एक करोड़ रुपए का कलेक्शन किया है। और वहीं बात करें इसके बत्तीसवें दिन के कलेक्शन के बारे में, यानी कि आज के कलेक्शन के बारे में, तो आज ये एक से तीन करोड़ रुपए के बीच में कलेक्शन करते हुए नजर आ रही है। ऐसे में इसका टोटल इंडियन नेट कलेक्शन दो सौ पंद्रह करोड़ पैंतीस लाख रुपए हो चुका है। और वर्ल्ड वाइड की बात करें तो वर्ल्ड वाइड में इसने तीन सौ छब्बीस करोड़ चालीस लाख रुपए का कलेक्शन कर लिया है। आपको क्या लगता है ये और कितने का कलेक्शन कर लेगी? तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं Pushpa 2 द राइज के बारे में। तो जैसा कि आप सभी को बता दूं, शिव कुमार के डायरेक्शन में बनने वाली Pushpa 2 जिसकी एडवांस बुकिंग कल चालू हो चुकी है, इसी के चलते box office पर काफी भीड़ देखने के लिए मिली है। तो आप सभी को बता दूं, इसने अपने शुरुआती पहले दिन की एडवांस बुकिंग मात्र तेरह करोड़ रुपए की तो ले ही ली है, जिसमें से पांच लाख कुछ टिकट बिक चुके हैं। जब तक मैं आपको वीडियो बना के बताऊंगा, हो सकता है कि और भी इसके सेल्स ऊपर चले जाएं, लेकिन उसके बावजूद भी ये box office पर लोगों के अंदर काफी अच्छा क्रेज और बuzz बनाए हुए हैं। एक तरीके से देखा जाए, अगर आप सभी को बता दूं, शिव कुमार के डायरेक्शन में बनने वाली फिल्म Pushpa 2, जिसके अंदर आपको लीड में काम करते हुए नजर आएंगे allu arjun, rashmika mandanna, दयानंद रेड्डी और कौशिक मेहता जैसे कई उम्दा कलाकार, जिसको पैन इंडिया फिल्म है, जिसको जिसको पांच भाषाओं को मिलाकर करीब 12,000 से ज्यादा स्क्रीनों पर रिलीज किया गया, किया जाएगा। तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, मलयालम और हिंदी में भी, और हो सकता है इसको इंग्लिश में भी रिलीज किया जाएगा। यह एक action epic crime drama film है जिसको लोगों को काफी इंतजार है और box office पर रिलीज होने के बाद ऐसा लग रहा है कि यह box office पर काफी ताबड़तोड़ कमाई करते हुए नजर आएगी। जैसा कि आप सभी को बता दूं, 5 नवंबर को रिलीज होने वाली फिल्म Pushpa 2, जिसका लोगों को बेसब्री से इंतजार है, ऐसा लग रहा है कि यह अपने शुरुआती पहले दिन में ही करीब इंडियन नेट कलेक्शन पे 56 करोड़ रुपए से ज्यादा का कलेक्शन कर लेगी। और वहीं वर्ल्ड वाइड की बात करें तो वर्ल्ड वाइड में बताया जा रहा है कि करीब 80 से 90 करोड़ रुपए के आसपास का कलेक्शन करते हुए नजर आ रही है। आपको क्या लगता है ये अपने शुरुआती पहले दिन में कितने का कलेक्शन कर लेगी? अपनी राय हमें कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं और आपने इन पांचों मूवियों में से कौन सी मूवी देख ली हमें कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। और अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो आपके अपने चैनल Sidhe Review को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।